आज 30 जन्वरी दो हजार चोवीस आज की मुरली के उपर मेडिटेशन अपने आपको बिल्कुल हलका छोड़ देंगे बहुत कालका अभ्यास जैसे ही शरीर और मन हलका हो रहा है ध्यान अपने आप दो आँखों के बीचे कागर हो रहा है मैसस करेंगे इस शरीर के अंदर शरीर को गुफा बना कर मैं आत्मा इस गुफा में तपस्या कर रहे हूँ एक दीपक इस गुफा को प्रकाशित कर रहा है और अपने आप पांच दर्त्वों की दुनिया से डिटाच हो रहा है गहन शान्ती का अनुखव हो रहा है शान्ती के सागर शिव बाबा से निरंतर शान्ती का प्रकाश मेरे अंदर प्रविश कर रहा है जैसे बाबा दिव्य प्रकाश है लाइट है और माइट है ऐसे मैं आत्मा भी लाइट हाउस और माइट हाउस मेरे द्वारा ये प्रकाश चार तरफ फैल रहा है कैसी भी आत्मा हो मेरे सामने आती ही उस आत्मा के अंदर की तामसी वृत्तिया समापत हो रही है क्योंकि मेरी द्रिष्टी आत्मिक है केवल चमकता हुआ डाइमंड ही कि मुझे दिखाए देता है किसी भी परिस्थिति का मेरे उपर प्रभाव नहीं पड़ता है क्योंकि मन और बुद्धी को मनमत और परमत से सदा खाली रखा है बाबा की दुआय मिल रही है क्योंकि निरंतर श्रीमत पर चलने से और योग युक्त रहने से स्थिति एक्रस बनते जा रही है मैं सुस हो रहा है कि अब वानप्रस्त अवस्ता है और एक एक सेकेंड बहुत वैल्यूएबल है मैं सदर्शन चक्रधारी ब्रामन कुल भूशन दैरे किश्वरिय संतान कल्प कल्प की विजयी रतन हूँ और बाबा मुझे देखकर मुस्कुरा रहे है अपना वर्दानी हाथ मेरे सिर के उपर रखकर बाबा मुझे वर्दान दे रहे कि बच्चे आपने कल्प कल्प बाप की श्रीमत पर चलकर योग युक्त बनकर हर परिस्थिती में एक्रस रहकर हर एक आत्मा को डाइमंड के रूप में देखा है स्वयम को मनमत और पर्मत से मुक्त रखा है लाइट हाउस बन अनेक आत्माओं को रास्ता दिखाया है अंतर मुक्ता की गुफा में बैटकर गहरे साइलेंस का अनुभाव करके डबल लाइट फरिष्था बने हो बाबा आपका पुर्शार देखकर बहुत खुश है आपको दिल से दुआए दे रहे हैं आपके द्वारा अनेक आत्माओं का कल्यान होगा बाबा से दृष्टी और वर्दान प्राप्त करके मैं आत्माओं बहुत खुश हो रहे हूँ बाबा को दिल से धन्यवाद दे रहे हैं धन्यवाद बाबा धन्यवाद मेरा बाबा मीठा बाबा प्यारा बाबा और दुलारा बाबा सच्चा बाबा और अच्छा बाबा दयालू बाबा कृपालू बाबा वाह बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया अच्छा ओम शांति झाल